Hello everyone and welcome to my channel. First of all a very happy new year to all of you. देखिए 68th BPSC से संबंधित कुछ इन्फॉर्मेशन है, उसको डिस्कस करें। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर 68th BPSC की आप तैयारी कर रहे हैं तो रिवीजन के साथ साथ एमसीक्यूज अटेम्प्ट भी करें और ऐसे एमसीक्यूज जो कि इंटरलिंक्ड हो वो काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो इसीलिए ग्राम से संग्राम सीरीज़ आपको ज्वाइन करना चाहिए जो कि मेरे द्वारा रेगुलेटेड है और मंडे टू संडे हम इसमें हर दिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अलग अलग सब्जेक्ट्स के डिस्कस करते हैं। ये पेड है, इसका मंथली सब्सक्रिप्शन फ़ी काफ़ी नॉमिनल है जिसको आप पे करके इस ग्रुप के एक्सेस ले सकते हैं। फर्स्ट ऑफ दिसंबर से लेके ये क्विज स्टार्ट हुआ था और रेगुलरली इस पे क्वेश्चंस अपडेट किए गए। हमने दिसंबर मंथ में ऑलमोस्ट 550 प्लस क्वेश्चंस को डिस्कस करा है और वो 550 प्लस क्वेश्चंस जो हैं आपको 2000 प्लस वन लाइनर्स को कैटर करते हैं। मतलब इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि हर एक ऑप्शन में एक आपको क्वेश्चन मिलेगा, इस तरीके से वो डिज़ाइंड है। तो अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन के लिए वैलिड है, चूँकि संडे को हम bihar special देखते हैं तो इसको बीपीएससी के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। मंडे को हिस्ट्री, ट्यूसडे को पॉलिटी, वीनसडे को जियोग्राफी, थर्सडे को इकॉनमी, ऐसे करके देखते हैं। इसका पेमेंट करके आप इस ग्रुप के में ज्वाइन हो सकते हैं। फर्स्ट ऑफ दिसंबर से जो है इसका आपको एक्सेस मिलेगा, साथ में आपको दिसंबर का भी सब्सक्रिप्शन फी देना पड़ेगा क्योंकि वो क्वेश्चंस भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल पे जो है आपको टॉप 1151 वन लाइनर्स की सीरीज़ पड़ी है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको आप देख सकते हैं, जिसमें जनवरी टू लेके अगस्त तक हम लोगों ने वन लाइनर्स को डिस्कस करा था जो कि करंट अफेयर से संबंधित है। साथ में डिस्ट्रिक्ट डिवीजन सीरीज़ भी है जो कि 68th BPSC के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। देखिए इस नोटिफिकेशन में कहा गया है कि जो लोग जिन्होंने फॉर्म डाला था बट फी पेमेंट नहीं किए थे वो लेट फी के साथ जो है अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर लिया, फॉर्म भर लिया था बट पेमेंट नहीं कर पाए थे, तो रजिस्ट्रेशन के बाद आपको पेमेंट लिंक आता है, पेमेंट लिंक के बाद आप फॉर्म डालते हैं। तो यहाँ इनका कहने का मतलब जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया था और फॉर्म मतलब पेमेंट नहीं किया था, फॉर्म जिनका बचा रह गया था, कहने का मतलब वो लेट फी जितना फी है सेम सिमिलर जो है आपको लेट फी लगेगा। जो नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि देखिए निर्धारित शुल्क के समतुल्य राशि विलंब शुल्क बैंक ड्राफ्ट के रूप में secretary Bihar public service commission Patna के नाम से बनवाकर आयोग कार्यालय में दिनांक 10/1 तक जमा करने की, मतलब आपका लास्ट डेट जो है वो टेंथ ऑफ जनवरी है और ड्राफ्ट के माध्यम से ही आप विलंब शुल्क जमा कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ इसमें यह भी कहा गया है कि भुगतान, देखिए वही चीज़ जो मैंने आपको बताया कि ड्राफ्ट के माध्यम से नहीं किए जाने की स्थिति में उनकी अभ्यर्थता रद्द कर दी जाएगी, ठीक है। और इसको जो मेन नोटिफिकेशन है उसमें संशोधित माना जाए, ऐसा कहा। लास्ट डेट टेंथ है, तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया था, फॉर्म डालना भूल गए या नहीं, उस समय मूड नहीं हुआ था, अब हो सकता है फॉर्म डालने का आपको ऐसा करे मन करे कि हाँ फॉर्म डाल ही देते हैं, तो आप फोर्टी सिक्स हंड्रेड जो है जनरल candidates के लिए जो फ़ी थी तो ट्वेल्व हंड्रेड एक तरीके से आपको पड़ेगा। अगर S C S T P H category के तो वन फिफ्टी इंटू टू मतलब एक सौ पचास रुपये आपके लिए फ़ाइन होगा। फीमेल candidates बिहार डोमिसाइल के हैं तो एक सौ पचास रुपये प्लस एक सौ पचास रुपये जो है आपको लेट फ़ी लगेगा। बेसिकली इसका इंटेंशन ये है कि अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया था बट फॉर्म उस समय नहीं डाला था तो आप फाइन दे के अभी फॉर्म डाल सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो इनिशिएटिव्स है उसको फॉलो करते रहिए चैनल पे। हो सके तो मैं आपको करंट अफेयर्स जो बचे हुए हैं सितंबर टू दिसंबर उसको कवर कराऊंगा किसी न किसी वीडियो या सीरीज़ के माध्यम से। Thank you for watching, all the best.